नमस्कार दोस्तों, सभी को राम राम। ये देखिए आज हम ये डिज़ाइन बनाएंगे और ये डिज़ाइन सात सात के फंदों के हिसाब से हमें लेना है। सेवन सेवन के मल्टीप्लाई करके और दो फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो बिल्कुल सेट बैठ जाएगा। जितने भी बड़े आपको स्वेटर में बनाना है ये डिज़ाइन सात सात के हिसाब से आप ले सकते हैं और उसी हिसाब से आप कितने भी बड़े स्वेटर में इसको बना सकते हैं। देखिए डिज़ाइन आप किसी भी स्वेटर में बना ले, जैकेट में, स्वेटर में, बच्चों के, बड़ों के, कैसे भी, मफलर में भी बना सकते हैं। तो इसके कई कमेंट थे डिज़ाइन के, मैंने ये पहले बनाना बताया हुआ है तो इसके कई कमेंट आ रहे थे, तो इसलिए फिर मैं आज इसको दोबारा से लेकर आई हूँ। देखिए पहला फंदा हम ऐसे उतार लेंगे और धागा आगे करके एक फंदा ऐसे बनाएंगे उल्टा। फिर हम धागा सिलाई पे को ऐसे ले लेंगे, ये देखिए इस तरीके से ऐसे, और जिससे हम बना रहे हैं उसी से ही बनाएंगे और फिर धागा पीछे खींच देंगे ऐसे। फिर हम एक फंदा सीधा बनाएंगे और देखिए यहाँ से ना लेके हम ऊपर से नीचे से लेंगे, एक फंदा नीचे से ऐसे। फिर धागा ऐसे करेंगे और फिर दो फंदे बनाएंगे, ये देखिए। फिर हम ऐसे खींच देंगे। अब देखिए हमारे सात फंदे हो गए, ये एक दो तीन और एक, ये सात फंदे में हमने डिजाइन बना लिया। अब हम दो फंदे फिर उल्टे बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे ऐसे और फिर ये ऐसे खींच देंगे और एक फंदा हम ऐसे बनाएंगे। फिर धागा आगे करके दो फंदे हम ऐसे बनाएंगे। अब एक फंदा उल्टा और एक ये ऐसे एच वाला। इस तरीके से हमारा ये डिज़ाइन की पहली सिलाई हो गई। अब देखिए डिज़ाइन की दूसरी सिलाई, डिज़ाइन की दूसरी सिलाई हम बनाएंगे। पहला फंदा एच वाला उतार लिया, फिर हम धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे ये वाला, और धागा आगे करके जो पांच फंदे हमने बनाए थे डिजाइन वाले, ये हम उल्टे बनाएंगे। देखिए अब जो दो फंदे बीच में हमने उल्टे बनाए थे ना, इधर से ये सीधे बनेंगे इस तरीके से, और पांच फंदे उल्टे।
फिर धागा पीछे करेंगे और ये जो दो फंदे हैं ये भी हम सीधे बना लेंगे। तो डिजाइन की देखिए दो सिलाई अभी हमने बनाई है, तो इस तरीके से हमारा डिजाइन जो है ना सेट हो जाएगा। अब देखिए एक सिलाई मैं आपको और बना के दिखाती हूँ। पहला फंदा ऐसे उतार लेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे। ये देखिए दो फंदे हो गए हमारे। फिर हम धागा ऐसे सिलाई पे को लेंगे और दो फंदे बनाएंगे जैसे हमने पहले किया था ऐसे ही। अब देखिए ये जो सीधा फंदा है ये हम एक नीचे से बनाएंगे और दो फंदे उल्टे। देखिए यहाँ पर सात फंदे हमारे हो जाते हैं पूरे। फिर ये जो दो फंदे बीच में हमने उल्टे बनाए हैं ये बिल्कुल उल्टे बनेंगे सिंपल। उसके बाद फिर दो फंदे, देखिए ये सात फंदे फिर बचे हैं, तो इनमें हमें दो फंदे सीधे फंदे पे जैसे हम बनाते हैं उल, फिर अगली सिलाई जो है बिल्कुल सेम हमें उस पर उल्टी बनाने के बाद वैसे ही बनाना है जो हमने पहली सिलाई में बनाया था। ये देखिए इस तरीके से कुछ ये डिजाइन हमारा शुरू होता है। उल्टी सिलाई में जो फंदा जैसा दिखेगा वैसा ही बनाना है। अब देखिए चौथी सिलाई है, इसमें फंदा दिखने लग जाता है कौन सा सीधा बनेगा कौन सा उल्टा, तो इसमें जो जैसा दिखेगा वो वैसा ही बनाना है। ये देखिए अब ये डिजाइन हमारा इसी तरीके से आगे बढ़ता हुआ जाएगा। हर सीधी सिलाई में हमें इसी तरीके से बनाना है और उल्टा सिलाई जो है जैसा फंदा दिखेगा वैसे ही। अब देखिए ये दो फंदे हमने बना लिए। अब हमें जैसे हम हर सीधी सिलाई में ऐसे बना रहे हैं ना, दो फंदे ये वाले ऐसे धागा आगे करके, ये देखिए इस तरीके से। फिर ये जो सीधा फंदा है ये हम यहाँ से बनाएंगे नीचे से और फिर धागा आगे करके। तो जब हम ये बनाते रहेंगे ऐसे ही तो ये डिजाइन जो है देखिए इस तरीके से बन के आएगा।
देख रहे हैं कितना सुंदर डिजाइन है। किसी भी प्रोजेक्ट पर आप इसको बना सकते हैं। देखिए हल्की सी जाली नज़र भी आएगी और ऐसे भी नज़र आएगा। ये बॉर्डर डिजाइन अगर आपको बनाना है तो इसकी वीडियो मैंने चैनल में डाल दिया, आप वहां से देख सकते हैं। इसका लिंक भी मैं इस वीडियो में डाल दूंगी। तो कैसा लगा आपको ये डिज़ाइन और मेरा बताने का तरीका आप कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना। तो आज की यही वीडियो थी। इसमें देखिए मैंने नौ नंबर की सिलाई लगाई, ये आठ नंबर की सिलाई है। देखिए इसमें मैंने आठ नंबर की सिलाई लगाई है और ये वर्धमान की जो वून आती है ये वो है। आठ नंबर में ये बिल्कुल सही बनती है। आप इस सिलाई अपने हिसाब से आप मोटी पतली कर सकते हैं उनके हिसाब से, जैसे आपको लूज बनाना है। अगर हल्का हल्का सा लूज बनाना है ना आपको स्ट्रेचेबल सा, तो आप आठ नंबर की लगाएं, नहीं तो आप नौ से भी बना सकते हैं। ये देखिए।